नमस्कार, स्वागत है आपका Banco Academy Sikar के यूट्यूब चैनल पर। मैं हेमंत शर्मा आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं CHSL के एडवांस मैथमेटिक्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो जो बच्चे CHSL के कमिंग एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत फ्रूटफुल होने वाला है। और मैं आप सभी लोगों से ये कहूँगा कि आप प्रत्येक क्वेश्चन को अच्छे से देखना, उसका सॉल्यूशन अच्छे से देखना, जिससे कि आपको एग्जाम में बेनिफिट हो सके। आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक के साथ। क्वेश्चन नंबर एक में लिखा हुआ है कि मान लीजिए triangle ABC triangle PQR के समरूप है और त्रिभुज ABC का त्रिभुज PQR से क्षेत्रफल का अनुपात नौ बटे सोलह है। AB बराबर बारह सेंटीमीटर है, BC बराबर छः सेंटीमीटर है, AC बराबर नौ सेंटीमीटर है, तो QP किसके बराबर है? यानी कि इसमें ये जो ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, इसमें आपको दिया गया है कि त्रिभुज एक त्रिभुज ABC बनेगा, इसमें A, B और C, और दूसरा त्रिभुज बनेगा त्रिभुज PQR। तो सभी बच्चों को ये तो पता होगा कॉन्सेप्ट कि इसमें इसका क्षेत्रफल नौ दे रखा है और इसका क्षेत्रफल सोलह दे रखा है, अनुपात क्षेत्रफलों का अनुपात इतना दे रखा है। और इसमें पूछा है आपसे कि ए बी बराबर आपको दिया हुआ है बारह और आपको पता करना है इसका अनुपात। तो इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लग सकता है? इसमें कॉन्सेप्ट ये लग सकता है कि जो भुजाएं होती हैं संगत भुजाएं, जैसे कि ए बी के संगत पी क्यू भुजाएं, तो ए बी और पी क्यू का यदि आप स्क्वायर करोगे तो वो इनके क्षेत्रफलों के अनुपात के बराबर होगा। ठीक है, आप ए बी का मान बारह रखोगे तो बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, यहाँ पर सॉल्व करेंगे इसको तो बारह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ चवालीस, और आपको पी क्यू का मान निकालना है तो पी क्यू का स्क्वायर एज it is रखा रहेगा और यहाँ पर हो जाएगा नौ बटे सोलह, तो यहाँ पर इसको काटोगे सोलह हो जाएगा और सोलह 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 का स्क्वायर हो जाएगा, इसलिए पी क्यू का मान कितना हो जाएगा, पी क्यू का मान हो जाएगा यहाँ पर सोलह, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा सोलह। तो ये तो लग गया इसका कॉन्सेप्ट, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी आप ऐसे ही सिंपल तरीके से ऑब्जर्व भी कर सकते हो। ऑब्जर्वेशन कैसे कर सकते हो, ध्यान से देखना जरा। ऑब्जर्वेशन आप कर सकते हो कि ये छोटा ट्रायंगल है तो इसकी ये वाली भुजा छोटी होगी और ये वाली बड़ी होगी, जाहिर सी बात है। तो बारह से बड़ा जो आंसर आ रहा है आप उस पर टिक कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? इस तरीके से आप ऑब्जर्व कर सकते हो। यदि ऐसा मौका लगे, ऐसा ऐसा कुछ आपको दिखे तो आप ऐसे कर सकते हो, अदरवाइज ये कॉन्सेप्ट लगा कर आप काम कर सकते हो। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी ज्योमेट्री का है। एक वृत्त को चतुर्भुज ABCD में बनाया गया है, तो चतुर्भुज ABCD कुछ इस तरह से होगा, ए बी सी और डी। इसमें एक वृत्त को बनाया गया है, तो इसमें यदि हम एक वृत्त बनाते हैं तो वृत्त कुछ इस तरह बनेगा। तो इसे हम कह सकते हैं कि ये चक्रीय चतुर्भुज का रूप है। चक्रीय चतुर्भुज में क्या होता है कि आमने सामने की जो भुजाएं हैं उनका योग आपस में बराबर होता है। मतलब कि चक्रीय चतुर्भुज या साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की हम बात करें तो इसमें होता क्या है कि आप A B plus C D, A B plus C D बराबर किसके होता है, A B plus C D बराबर हो जाएगा B C plus D A के, B C plus D A के, आप बराबर ये हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर ऐसे काम करता है, या फिर इन दोनों का योग इन दोनों के बराबर हो जाएगा जैसे भी। अब देखिए ये क्या दिया गया है वो ज़रा देख लेते हैं ध्यान से। इसमें जो वैल्यू दी गई है वो क्या दी गई है कि S P Q R S बिंदु है, पी क्यू आर और एस बिंदु है, तो ए एस आठ है, तो ए एस को इन्होंने यहाँ पर ये वाला, ये वाली साइड आठ है, और बी सी पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक बी सी कितना है, ग्यारह centimetre, and C R five है, सी आर ये वाली सी आर है, ये फाइव है। तो ए बी की लंबाई बतानी है तो वैल्यू पुट कर दो। ए बी की लंबाई बतानी है तो ए बी की वैल्यू पुट मत करो जिसकी लंबाई पता करनी है, लेकिन सी डी की वैल्यू तो हम पता कर सकते हैं। कैसे, C D C D C D किधर है, देखो ये ए बी सी डी, तो यहाँ पर आप एक्स मान लो, नहीं दिया तो, और यहाँ पर भी आपको एक्स मानना पड़ेगा क्योंकि इस बिंदु से ये स्पर्श रेखा है और ये भी यहाँ की स्पर्श रेखा है, तो ये लंबाइयाँ बराबर होंगी, क्योंकि सर्कल में किसी बिंदु से स्पर्श रेखा की जो लंबाई है वो हमेशा बराबर होती है। तो आप इसको मान लो सी डी को पाँच प्लस एक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच प्लस एक्स, और बी सी, बी सी ग्यारह दिया है तो बी सी को ग्यारह लिखा, और डी ए, डी ए ये वाली लाइन है यानी कि आठ प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा आठ प्लस एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो गया और उन्नीस में से पाँच चला गया तो ए बी का मान आ जाएगा चौदह, यानी कि आपका आंसर आ जाएगा डी। क्लियर है ना? बहुत आसान कॉन्सेप्ट है। या आप ऐसे ना लिखें, मतलब ये वाला कॉन्सेप्ट यूज ना करें, तो आप डायरेक्ट ये पता कर सकते हो। ध्यान से देखो, ये पाँच है, ये पाँच है तो इस, इस से यहाँ तक फाइव है तो ये यहाँ भी फाइव होगा, और ग्यारह में से पाँच गया तो ये छः होगा, और ये यहाँ से यहाँ तक छः है तो यहाँ से यहाँ तक भी छः होगा, और ये यहाँ से यहाँ तक आठ है तो यहाँ से यहाँ तक भी, जैसे ये आठ है तो ये भी आठ होगा, तो आठ और छः फिर कितना होता है, चौदह होता है। यानी कि आप कोई सा भी कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हैं। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
ध्यान से देखिए, ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो हम इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए three cos square A plus six sine square A बराबर आपको दिया तीन। तो या तो आप कॉस स्क्वायर ए की जगह one minus sine square A लिख सकते हैं, कि जैसा कि आपको पता है कि कॉस स्क्वायर ए बराबर होता है one minus sine square A. ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हो, one minus sine square A, फिर इसे सॉल्व कर सकते हो। तो ये हो जाएगा three one minus sine square A plus six sine square A equals to three. इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो three minus three sine square A plus six sine square A equals to three. इससे ये कैंसिल आउट हो गया और सिक्स में से थ्री चला गया तो थ्री साइन स्क्वायर ए बराबर बचेगा ज़ीरो, यानी कि साइन ए बराबर ज़ीरो हो जाएगा इससे, यानी ए बराबर हो जाएगा ज़ीरो डिग्री। तो ए का मान कितना आ गया, ज़ीरो डिग्री आ गया। तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर क्या, बी, यानी कि ज़ीरो डिग्री। तो एक तो ये तरीका है, यदि आप ऐसे ना करें तो भी आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, ध्यान से सुनना। आप क्या कर सकते हो कि आप थ्री बनाना है आपको, तो इसको तो बना दो ज़ीरो, तो सिक्स इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, और इसको बना दो वन, तो थ्री इंटू वन थ्री हो जाएगा, तो इक्वल टू थ्री हो जाएगा। अब साइन का मान ज़ीरो ज़ीरो डिग्री पे होता है, कॉस का मान वन ज़ीरो डिग्री पे होता है, तो आंसर फिर आ गया, यानी कि क्वेश्चन ओरल भी हो सकता था यदि समझ आ जाए तो। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ज्योमेट्री का। त्रिभुज एबीसी में बिंदु डी पर एडी परपेंडिकुलर है बीसी के, बीसी पर परपेंडिकुलर है, और एई एंगल ए का कोण समद्विभाजक है। तो ध्यान से देखिए, मैं एक त्रिभुज बनाने जा रहा हूं जैसा कि कहा गया है वैसा, कुछ इस तरह का। ये ए, ये बी, ये सी, ये डी, और एक समद्विभाजक है कोण का, वो है ई। ठीक है, तो ये वाला कोण और ये वाला कोण ये बराबर है आपस में, क्योंकि ये है कोण समद्विभाजक। तो यहाँ पर ये 90 डिग्री होगा। तो आपको ये दिया हुआ है 72 डिग्री और ये दिया हुआ है आपको कितना, 26 डिग्री। तो आपसे पूछा है कि ये वाला एंगल बताओ, एंगल डी ए ई का माप बताना है। तो एक तो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट है कि एंगल डी ए ई आपको निकालना है, तो वो होता है half of angle B minus angle C. कब? जब ये परपेंडिकुलर और ये लंब समद्विभाजक, सॉरी कोण समद्विभाजक दिए हो। एक तो परपेंडिकुलर दिया हो और एक उसी कोण का कोण समद्विभाजक दिया हो, तो ये जो इनके बीच का कोण बनता है ये हमेशा ऐसे आ जाता है आंसर इसका। तो ध्यान से देखिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, वन बाई टू, कोण भी बहत्तर है और बहत्तर में से छब्बीस गए तो कितना बचता है, एट्टी। बहत्तर और छब्बीस यदि माइनस करेंगे तो बचेगा आपका फोर्टी सिक्स, और फोर्टी सिक्स का आधा करेंगे तो कितना बचेगा, ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री आंसर आ जाएगा, यानी कि ये कोण आ जाएगा ट्वेंटी थ्री डिग्री का। ऑप्शन में ए ऑप्शन आपका आंसर है। ठीक है, समझ में आ गया ना? बड़ा सिंपल सा फंडा है ये, ये कॉन्सेप्ट इसके साथ ही जुड़ा रहता है। लेकिन यदि आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं आता तो आप तब भी निकाल सकते हो। ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज होती है, उनसे आप आंसर निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो, देखो ये 90 डिग्री है, ये बहत्तर डिग्री है, ये टोटल मिला के फिर ये जो बचेगा ये 18 डिग्री बचेगा। अच्छा, ये चूंकि कितना हो गया 26 और बहत्तर, 26 और बहत्तर 98 होता है, तो ये कितना बचा, फिर ये बचा टोटल 82 डिग्री का, 82 डिग्री में से 41 ये हो गया और 41 ये हो जाएगा, और 41 में से 18 जाएगा तो कितना बचेगा, 23 ही बचेगा, यानी कि फिर से ये कितना हो गया, 23 हो गया। तो इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन भी ट्रिग्नोमेट्री का ही है और इसमें cos 9 sin 81 यानी कि ये आपस में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स दिए हुए हैं। तो 9 और ये 81 कॉम्प्लीमेंट्री है, ये भी कॉम्प्लीमेंट्री है, नीचे भी कॉम्प्लीमेंट्री है, छप्पन चौंतीस कॉम्प्लीमेंट्री होता है, यानी कि दोनों का टोटल 90 डिग्री होता है, और 25 और पैंसठ दोनों का टोटल भी 90 डिग्री होता है। ठीक है, तो अब इन क्वेश्चन को सॉल्व हम आराम से कर सकते हैं यदि आपको पता है कि साइन थीटा और किसके बराबर होता है, कॉस 90 माइनस थीटा के बराबर होता है ना। इसी तरह साइन कॉस में बदल जाता है, सेक कॉसेक में बदल जाता है और टेन कॉट में। तो यहाँ पर यदि आप देखो तो ये कॉस 9 है तो ये भी कॉस 9 है, यानी कि ये हो जाएगा टू कॉस 9 डिग्री और इन टू ये सेक 9 है, ये भी सेक 9 हो जाएगा, क्योंकि सेक किसमें बदलेगा, कॉसेक में 9 डिग्री में, तो ये हो जाएगा टू सेक 9 डिग्री।
और अपॉन ये साइन और ये सेक है, तो इसको हम कॉस चौंतीस में बदल सकते हैं, नाइन्टी माइनस थीटा है ना। कॉस चौंतीस और सेक चौंतीस आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, वन हो जाएगा, और ये किस में बदल जाएगा, कॉस, कॉस सेक में कन्वर्ट हो जाएगा, सेक सिक्सटी फाइव में, तो सेक और कॉस सेक आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, यानी कि वन। तो यहाँ पर क्या हो गया, टू इंटू टू फोर हो जाएगा, और कॉस नाइन और सेक नाइन सेम डिग्री है, कैंसिल आउट हो जाएंगे, और अपॉन में कितना आ जाएगा, अच्छा प्लस में है, तो मैं यहाँ पर यदि देखूँ तो यहाँ पर ये प्लस है, ठीक है, ये देखिए साइन प्लस का है, तो फोर अपॉन टू हो जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट होके टू आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर भी कितना आ गया, टू आ गया। बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, इसमें कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ नाइन्टी माइनस थीटा से कन्वर्ट करके दूसरी वैल्यू में कन्वर्ट कर लो, देन आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये बहुत आसान है। यदि फिर भी आपको लगता है कि आप ऐसे कन्वर्ट नहीं करना चाहते, तो मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ, ध्यान से देखना आप। आप जानते हो कि sine theta cos ninety minus theta होता है, यानी कि ये तीस है तो ये गारंटेड साठ होगा, और कॉसेक हमेशा सेक में बदलता है और सेक हमेशा कॉसेक में बदलता है, और टेन कॉट में और कॉट टेन में बदलता है। तो आप क्या करो, जो स्मॉल है, स्मॉल एंगल से, जैसे कि नाइन हुआ, इसमें भी नाइन हुआ, इसमें थर्टी फोर हुआ, इसमें ट्वेंटी फाइव हुआ, put them equal to thirty degree, और जो ग्रेटर है उसमें आप साठ डिग्री पुट कर दो, क्योंकि इन दोनों का सम भी कितना होता है, इन दोनों का सम भी नाइन्टी होता है, और आप टेबल में से वैल्यूज पुट कर लो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा ध्यान से देखो जरा नेक्स्ट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए या तो आप इसको सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करने में टाइम लगता है, या कभी-कभी हमें समझ ही नहीं आता कि क्या वैल्यू पुट करें, तो आप क्या कर सकते हो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, आपको मैं सबसे बढ़िया तरीका बता देता हूँ। आप जो त्रिभुज है जिससे ट्रिग्नोमेट्री बनी हुई है, जैसे sine theta perpendicular upon hypotenuse होता है, तो साइन थीटा का मान आप यहाँ से ले लोगे, कॉस थीटा का टेन थीटा का मान ले लोगे, क्योंकि आपने पढ़ा होगा पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, या फिर आपने पढ़ा होगा लाल बटे कक्का, जो भी पढ़ा है। तो आप हिंदी इंग्लिश मीडियम जो भी हो, आप ये देखो कि पर, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस आप साइन बोलते हो, तो इनके जो वैल्यू है वो पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से आप पाइथागोरियन कोई भी ट्रिपलेट रख लो, जैसे कि तीन, चार और पाँच, ये रख लिया। अब देखो साइन का मान क्या है, साइन का मान आ जाएगा आपका चार बटा पाँच, तो यहाँ आप चार बटा पाँच लिख लो, यहाँ पर आप चार बटा पाँच, और यहाँ पर आप लिख लो वन प्लस ये हो जाएगा तीन बटा पाँच, तो तीन बटा पाँच, इसके साथ प्लस लिखा हुआ है, यहाँ वन प्लस तीन बटा पाँच और यहाँ वन प्लस यहाँ चार बटा पाँच, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर लिख लो वन अपॉन टेन का मान तीन बटा चार, सॉरी टेन का मान चार बटा तीन और कॉट का मान तीन बटा चार आ जाएगा। तो ये जब आप मान रखोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी, जो भी वैल्यू आएगी, सपोज वो वैल्यू कुछ भी आती है, तो वही आप कॉस का मान फोर थ्री अपॉन फाइव यहाँ रख के देख लें, यदि मैच करती है तो आंसर ये होगा। ऐसे ही यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर आप मैच करके देखो आंसर ये होगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो आप इस तरह से निकालोगे तो आपको ज़्यादा सही लगेगा, ज़्यादा आपका सटीक आंसर आएगा बिना टेंशन के, ठीक है। वैसे इसका आंसर कितना आना चाहिए, साइन स्क्वायर ये हो गया, कॉस स्क्वायर ये हो गया, तो टू प्लस वन और वन टू कॉस थीटा, और ये आ जाएगा sine theta one plus cos theta, और यहाँ पर यह आ जाएगा sine theta into cos theta upon sine square theta plus cos square theta, ठीक है। तो ये इसका आंसर साइन से मान लीजिए हमने साइन काट दिया और टू कॉमन ले लिया, तो वन प्लस कॉस थीटा यहाँ पर बचेगा बच्चों, और वन प्लस कॉस थीटा यहाँ पर बचेगा, और यहाँ पर वन हो गया, कॉस थीटा ही बचा अपॉन वन, इससे ये कट गया, टू कॉस थीटा इसका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे आप सॉल्व कर लो तो भी इसका आंसर आ जाएगा, लेकिन आपसे कभी सॉल्व ना हो तो आप वैल्यू पुट कर सकते हो। अब क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर रहे हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन में भी ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू दी है, तो जैसे मैंने पहले आपको बताई थी कि आप इसमें वैल्यू पुट कर कर आंसर निकालो तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो ज़रा ध्यान से, मैं यदि इसको आपको सॉल्व करवाऊँ तो आपको two cosec theta plus tan theta का मान निकालना है, ठीक है। ये वैल्यू आपको दी हुई है। अब ध्यान से देखना, आप मेरी बात सुनना, यदि मुझे इसे जीरो बनाना है तो क्यों ना मैं एक काम करूं कि मैं तीन में से तीन माइनस कर दूं, मतलब कि कॉस की जगह मैं जैसे कि वन रखूं और इसकी जगह जीरो रखूं तो तीन में से तीन जाएगा, जीरो तो हो जाएगा, पर यहाँ पर cosec zero one upon zero infinity हो जाएगा। तो आप यहाँ पर थीटा का मान जीरो तो रख नहीं सकते, तो theta can not be equal to zero degree. एक तो आपको वो अवॉइड करना पड़ेगा। दूसरा आप क्या कर सकते हो कि जीरो डिग्री नहीं है तो नब्बे डिग्री नहीं होगा, तो आप थीटा इक्वल टू एक बार सिक्सटी डिग्री आप रख कर देख लो, ठीक है। सिक्सटी डिग्री रख कर देखने से क्या होगा, ये साइन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है तो तीन बटे दो, तीन बटे चार हो जाएगा ये, और ये कितना होता है एक बटे दो होता है, तो ये हो जाएगा तीन बटे दो और तीन बटे दो, तो तीन बटे दो और तीन बटे दो कितना हो गया माइनस का छः बटे दो, यानी कि तीन तीन में से तीन गया जीरो, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है मान। तो आप यहाँ पर साठ डिग्री रखोगे तो आपको ये मिल जाएगा टू अपॉन रूट थ्री, और टेन साठ कितना होता है, टेन साठ होता है रूट थ्री, तो ये हो गया तीन और चार सात, सात बटा रूट तीन। यदि आप इसका रैशनलाइजेशन कर दोगे रूट तीन अपॉन रूट तीन का, तो ये आपका आंसर जो है ना डी आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप आंसर पता कर सकते हो। पर इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको ये वैल्यू जल्दी से रखनी आनी चाहिए, इसके लिए आपकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। और यदि आप वैल्यू नहीं रखते हो तो इसको वर्ग समीकरण बना लो, ये इसको बदल बदल लो आप किसमें, cos one minus cos square theta में, फिर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगा और फिर ये दो मान आपको छोड़ देगा, तो उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है, एल्जेब्रा का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो देखिए जरा ध्यान से इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। एल्जेब्रा में a cube plus b cube बराबर एक सौ दस है और ए प्लस बी बराबर पाँच है। तो आपसे पूछ रहा है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का और माइनस थ्री ए बी का मान क्या होगा। तो मैं तो कहता हूँ कि ये value a cube plus b cube upon a plus b होती है। आप जब इसको सॉल्व करोगे तो ये इतनी आ जाएगी, इसको सॉल्व करोगे तो इसका मतलब आपका मान एक सौ दस बटे पाँच, ये तो आपका आंसर आ गया कितना, बाईस। तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा ट्वेंटी टू। ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। थोड़ा फॉर्मूले से रिलेटेड चीज़ें हैं, फॉर्मूला कॉन्सेप्ट वाइज आपको आता है तो जल्दी आंसर आता है, ठीक है ना। वैल्यू पुट करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, ट्राई एरर की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हमें वैल्यू दी है तो आपसे पूछा है कि a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का मान बताइए। ठीक है, आपको वैल्यू किसकी दी है, a plus b plus c की वैल्यू दी है और आपको दी है इसकी वैल्यू। तो इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है a plus b plus c, सीधा सीधा फॉर्मूला होता है, और then a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c, ये फॉर्मूला होता है। अब आपको इसका मान निकालना है तो a plus b plus c आपको गिवन है, कितना है, पाँच है। अच्छा, और a square b square c square तैंतीस आपको दिया है, और माइनस माइनस कॉमन ले लो तो a b plus b c plus c a का मान आपको दिया नहीं है, वो आपको यहाँ से निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकालेंगे, इसका स्क्वायर कर दो, तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर बराबर इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो A square plus B square plus C square plus two of A B plus B C plus C, ये इसका फॉर्मूला होता है स्क्वायर का, जो हो जाएगा किसके बराबर, पच्चीस के बराबर। अब इसका मान आपको पता है कितना है, तैंतीस, तैंतीस उधर माइनस होगा पच्चीस में से तो आठ बचेगा और दो से कटेगा माइन माइनस का आठ बचेगा, माइनस का चार इसका मान आ जाएगा। तो आप माइनस का चार यहाँ पर रखोगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, यानी कि आप यहाँ पर देखोगे तो पाँच इंटू सैंतीस आपका आंसर आ जाएगा। पाँच इंटू सैंतीस यानी एक सौ पचास और पैंतीस यानी कि एक सौ पिचासी आपका आंसर आ जाएगा। तो फॉर्मूला यदि आपको पता है आप डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकते हो, जो चीज़ निकालने की और ड्राइव करने की होती है वो आप ड्राइव भी कर सकते हो और आंसर आ जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है एल्जेब्रा का। इसमें भी मुझे लग रहा है कि कॉन्सेप्ट फॉर्मूले का ही काम करेगा। देखिए ये वैल्यू आपको दी हुई है, यदि ये वैल्यू इसके बराबर है तो आपको B square plus C square minus A square का मान निकालना है। तो मैं यदि इसको देखूं तो इसको हम लोग यदि कंप्लीट क्यूब करने की कोशिश करें, ठीक है, तो ये आठ पंजे चालीस है, यानी कि आठ मतलब दो हो गया, दो का क्यूब, और पाँच पंजे पच्चीस यानी कि ये हो गया पाँच का क्यूब, तो रूट पाँच का ये हो जाएगा क्यूब, तो ये हो जाएगा इसका, और x साथ में लगा हुआ है, है ना, तो ये हो जाएगा रूट पाँच ऑफ एक्स का क्यूब माइनस ये तीन है अंदर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका तीन को यदि हम अंदर लेके जाएंगे तो नौ जाएगा, यानी कि तीन का क्यूब, तीन का क्यूब यानी कि थ्री वाई और इसका क्यूब, ठीक है, रूट थ्री वाई का क्यूब आ जाएगा ये क्यूब, ये हो गया आपका, ठीक। अब A cube minus B cube का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है कि ए माइनस बी और फिर होता है A minus B A square, यानी कि इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर करेंगे तो चार पंजे बीस, A square plus A B, ठीक है, प्लस ए बी, तो इनका मल्टीप्लाई करो तो two root fifteen X Y और प्लस बी स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री वाई का होल स्क्वायर, यानी कि ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। A cube minus B cube क्या होता है, A minus B A square plus A B plus B square. अब इसको आप, आपको इसको सॉल्व करना है मान लीजिए, तो डायरेक्टली आप इससे कंपेयर कर दो। देखो ये वाला तो इससे कंपेयर हो ही गया, ठीक है। अब इसका कंपैरिजन आपको इसको इससे करना है, तो आपको ए का मान मिल जाएगा यहाँ पर कितना, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट में है तो ए बराबर आपको बीस मिल गया, ठीक है। और बी बराबर आपको कितना मिल गया, आप देखो बी बराबर आपको मान मिल जाएगा एक्स वाई के साथ है तो टू रूट पंद्रह। और सी बराबर आपको मान कितना मिल गया, सी बराबर आपको मिल गया यहाँ पर तीन। तो आप इस तरह से इनको जरा सॉल्व करके देखो, आपको मान किसका निकालना है, अंडर रूट में B square plus C square minus A का। तो बी स्क्वायर कितना है, इसका स्क्वायर करोगे तो पंद्रह, पंद्रह चौके साठ ही आ जाएगा। और सी स्क्वायर कितना है, नौ ये आ जाएगा। और बी स्क्वायर कितना है, यदि हम बी स्क्वायर देखें, नहीं सिर्फ ए का मान निकालना है तो माइनस का बीस करना पड़ेगा आपको ना, माइनस का ए तो ए का मान सिर्फ बीस है। तो इस तरह से आ गया अंडर रूट के फोर्टी नाइन, ठीक। अंडर रूट का फोर्टी नाइन कितना होता है, सेवन होता है। तो इस तरह से आपका आंसर कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो इस ये वैल्यू कंपैरिजन की वैल्यूज होती है, फॉर्मूला ओपन करो, डायरेक्ट कंपेयर करो, then put the answer. तो इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। I hope समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इसमें क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर तीन एक्स हो तो इसका मान आप निकालो। देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप इस वैल्यू में एक्स का भाग देंगे तो ये बन जाएगा कुछ इस तरह का, ये मान बन जाएगा। और जब ये इस तरह का होता है तो आपको पता है कि x cube plus one upon x cube होता है तीन का cube minus three into three, यानी कि अठारह। समझ में आया? तो अब देखो आपको मान निकालना है इसका, तो इसका मान निकालने के लिए आप कैसे करोगे, चार और माइनस दो को ऐड करोगे तो दो आएगा और उसका हाफ दो होता है, यानी कि आप x की पावर दो कॉमन ले सकते हो, नहीं उसका हाफ वन होता है तो आप x की पावर वन कॉमन ले सकते हो। तो x common लिया तो यहाँ बचेगा x की घात तीन प्लस वन अपॉन एक्स की घात तीन, और यहाँ पर आपने x common लिया तो आप यहाँ पर x बचा सकते हो प्लस पाँच प्लस वन अपॉन एक्स। तो इस तरीके से आपका जो आंसर आ जाएगा x से x cut के यहाँ पर तो आ जाएगा अठारह ऊपर और नीचे आ जाएगा यहाँ x वन अपॉन एक्स का मान तीन है, तीन और पाँच आठ, यानी कि नौ बटा चार। नौ बटा चार कितना होता है, नौ बटा चार होता है दो सही एक बटा चार। तो आपका आंसर आ जाएगा बी। I hope clear होगा। ये चीज़ आपको सीखनी है कि इसका क्यूब करोगे तो इस तरह से आंसर आपका मिल जाएगा। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। इसमें लिखा हुआ है कि एक वृत्त ए बी और सी डी दो जीवाएं जो एक दूसरे को ई पर काटती है। तो देखिए जैसे कि एक वृत्त है, ये एक वृत्त है और इस पर दो जीवाएं, और हमने वो दोनों जीवाएं को जिस तरह बना ली, एक जीवा ए बी और दूसरी जीवा सी और डी, और ये किस पर काटती है, ई पर काटती है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको पता होगा कि ये क्या होता है, जब इस तरह का कॉन्सेप्ट आता है तो ए ई गुणा ई बी बराबर सी ई गुणा ई डी होता है। ठीक है, अब इसमें दिया क्या है, सी डी अठारह है, तो ये सी डी पूरी अठारह है। अठारह का मतलब है यदि इसको आप एक्स मानते हो तो इसको आपको अठारह माइनस एक्स मानना पड़ेगा। और डी ई कितनी है, डी ई छः दे रखी है, तो यदि ये डी ई आपको छः दे रखी है ये वाली, तो अठारह में से छः गए, कितने बचेंगे अब बारह, तो यहाँ पर आ जाएगा बारह। तो यदि वैल्यू नहीं दी तो x और अठारह माइनस एक्स मानना पड़ेगा, वैल्यू दी है तो बारह और छः आप मान सकते हो। आगे क्या है, ए ई कितना दिया है, ए ई दिया है आपको अठारह और आपसे कहा है कि बी ई का मान बताइए, यानी कि इस के का मान बताना है। तो यहाँ पर आपको बारह मिल गया, यहाँ पर आपको कितना मिल गया, छः मिल गया। इनकी वैल्यूज आप पुट कर सकते हो। सी ई कितना हो गया बारह और ई डी कितना हो गया छः। ई बी आपको पता करना है, ई बी आपको पता करना है, इसका मान के है, और ए ई, ए ई आपको दिया है अठारह। तो आपका यहाँ से छः से काटेंगे आप, छः तीन अठारह, और तीन से काटेंगे तीन चौके बारह, तो के का मान आ जाएगा चार, यानी कि आपका बी ई का मान कितना आ गया चार सेंटीमीटर। तो ये इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारा फिर से ज्योमेट्री का क्वेश्चन है और इसमें बी एल और सी एम दो माध्यिकाएं हैं और एक कोण ए बन रहा है त्रिभुज ए बी सी में नब्बे डिग्री का। ठीक है, तो इसमें माध्यिकाओं पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो नब्बे डिग्री का हम कोण बना लेंगे, ये वाला कोण ए, ये नाइन्टी डिग्री है, और यहाँ पर बी लिख देंगे और यहाँ पर लिख देंगे सी। ठीक है, अब माध्यिकाएं बनाएंगे तो एक माध्यिका बनेगी यहाँ से बी एल और एक माध्यिका बनेगी यहाँ से सी एम, और माध्यिका बिल्कुल मिडिल पॉइंट पर काटती है यहाँ पर सामने वाली भुजा को। ठीक है, तो इसका जो कॉन्सेप्ट है, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, इसमें सीधा सीधा फॉर्मूला क्या पुट हो सकता है, इसमें सीधा सीधा फॉर्मूला ये पुट हो सकता है कि फोर माध्यिकाओं के वर्ग का योग। तो माध्यिका कौन कौन सी है, माध्यिका एक तो बी एल है और माध्यिका दूसरी है सी एम, इनका वर्ग बराबर फाइव, और जो ये होता है कर्ण बी सी उसके वर्ग के बराबर होता है। तो ये इसमें कॉन्सेप्ट सीधा सीधा आपसे पूछा है, तो कौन सा आपका आंसर होगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कि four B L square plus C M square equal to five B C square होता है। ठीक है, चलिए आइए चलते हैं अब हम अगले वाले क्वेश्चन पर। अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है मेंसुरेशन का। एक बेलन के आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर दी है और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका दिया हुआ है, यानी कि कर्व सरफेस एरिया दिया हुआ है चार सौ चालीस, तो इसका आयतन कितना होगा, इसका आयतन आपसे पूछा है। ठीक है, देखिए वैसे तो दो चीजें हैं, यदि आप कॉन्सेप्ट लगाएं सात और ग्यारह का, यानी कि आपका जो आयतन होगा वो सात और ग्यारह दोनों से कटना चाहिए। तो हम सबसे पहले सात से चेक कर लेते हैं। सात दूनी चौदह, ये सात से नहीं कट रहा है, और ये सात, ये भी सात से नहीं कट रहा है, और ये भी सात से नहीं कट रहा है, तो ये कट रहा है सात से, यानी कि आपका आंसर सी होना चाहिए। फिर भी हम कॉन्सेप्ट से इसको सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, देखिए कॉन्सेप्ट क्या कहता है, कॉन्सेप्ट कह रहा है यहां पर कि बेलन के आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर दी हुई है। तो एक बेलन है और उसकी जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर दी हुई है, यानी कि रेडियस सात है, और चार सौ चालीस इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, यानी कि कर्व सरफेस एरिया है। तो कर्व सरफेस एरिया क्या होता है? कर्व सरफेस एरिया होता है टू पाई आर एच, और ये दे, दे रखा है आपको चार सौ चालीस। तो टू पाई का मान यदि हम बाईस बटे सात रखें और यहाँ पर आर का मान सात रखें तो एच का मान आ जाएगा आपके पास, ये कट जाएगा दस, तो एच का मान आ गया आपके पास दस। अब आपको पूछा है कि इसका आयतन बताइए, तो इसका जो वॉल्यूम या आयतन जो होता है, इसका जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है? वो होता है पाई आर स्क्वायर एच. तो पाई का मान बाईस बटे सात रखेंगे, आर का मान सात इंटू सात रखेंगे और एच का मान दस रखेंगे, सात से सात कट गया, बाईस इंटू सात होता है एक सौ चौवन और दस का गुणा करके हो जाएगा पंद्रह सौ चालीस, यानी कि आपका करेक्ट आंसर सी फिर से आ गया है। तो ये फॉर्मूले बेस्ड सीधे सीधे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो आपको फॉर्मूले पर थोड़ा सा फोकस करना है, साथ में मैंने जो लॉजिक्स बताए हैं उन पर भी थोड़ा सा फोकस करना है। मैं फिर एक अगला आपको एडवांस मैथमेटिक्स का पेपर लेकर फिर से आपको एक नया वीडियो दूंगा, उसमें फिर आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा। तो बने रहिए हमारे साथ। आज तक के लिए इतना ही, थैंक यू.